हेलो बच्चों, चलिए हम आज के इस वीडियो लेक्चर में देखेंगे electric field due to circular arc. तो electric field due to circular arc हम लोग इस लेक्चर में देखेंगे। प्रीवियस जो वीडियो था उसमें हम लोगों ने चार्ज डेंसिटी और ग्राफ के बारे में देखा था। अभी हम लोग यहाँ पर देखेंगे electric field due to circular arc. Okay, suppose करें हमारे पास एक circular arc है इस टाइप का, और उस पर जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है, उस पर जो लीनियर चार्ज डेंसिटी है इस आर्क का, वो हमें गिवन है, है ना। आप सपोज कर लें कि आपको ऐसा एक यहाँ पर आर्क दिया हुआ है, ठीक है, और ये आर्क अपने सेंटर पे कुछ थीटा एंगल फॉर्म कर रहा है, और इसका लीनियर चार्ज डेंसिटी और इस पे चार्ज जो भी है वो गिवन है। ओके, सो आपको क्या करना है, सेंटर पे इसके मैग्नेटिक, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है। सो इसके सेंटर पे आपको अगर इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है तो आप इसको छोटे-छोटे सेगमेंट्स में डिवाइड कीजिए, बट उसके पहले आपको इसके एक्सिस को डिफाइन करना होगा। तो ये इसका एक्सिस हो गया, ओके, और इसको छोटे-छोटे सेगमेंट्स में डिवाइड कीजिए। आप इसको एक छोटा सा एलिमेंट डीएल कंसिडर कर लीजिए, डीएल एलिमेंट। तो देखिए इस छोटे से एलिमेंट से, है ना, इस छोटे से एलिमेंट की वजह से देखिए यहाँ पे एक छोटा सा इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा, है ना, इस यहाँ पे एक स्मॉल यहाँ पर जनरेट होगा। इधर से ये सपोज करें फाई एंगल बना रहा है एलिमेंट, है ना, तो ये कितना एंगल बनाएगा, डी फाई। आप इस तरीके से कंसिडर करें कि इधर से फाई एंगल के बाद एक छोटा सा एलिमेंट है जो डी फाई एंगल फॉर्म कर रहा है, तो इस डी फाई एंगल वाले एलिमेंट की वजह से इसके सेंटर पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, इसके सेंटर पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो हो जाएगा यहाँ पर डी ई, ओके, डी ई। तो इधर में भी कितना एंगल होगा, फाई, तो इसका कंपोनेंट ब्रेक करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, D E cos phi, okay. और सिमिलर प्रोसेस से इधर से भी छोटा सा एक एलिमेंट होगा, तो इधर से भी एक डी ई आएगा, तो उधर से फिर से एक डी ई आएगा, तो इस, इसका एक और डी आएगा, है ना, इधर। तो इधर कितना हो जाएगा, टू डी, और इस वाले एक्सिस पे यहाँ पर जो भी आएगा D sine theta both side में वो कैंसिल आउट कर देगा, जैसे कि रिंग में मैंने आपको दिखाया था, ओके, जैसे रिंग में आपको मैंने दिखा रखा था उस टाइप से। तो आप इस circular arc को दो पार्ट में, दो सेगमेंट में डिवाइड करके इसको आप डिराइव कीजिए, ओके। सो देखिए इसका रेडियस are है, तो आप यहाँ पर सबसे पहले जो डी ई है उसको लिखिए। तो डी ई क्या लिखेंगे, छोटे से एलिमेंट में चार्ज भी छोटा सा होगा, तो D Q charge R square, okay, ये इक्वेशन वन हो गया। दूसरा यहाँ पर आप लिखें कि जो डी फाई एंगल है, है ना, इसको आप लिखें D L by R. Okay, अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कीजिए आप, देखिए इसको आप सिंप्लीफाई कीजिए तो आप लिख सकते हैं यहाँ से D L is equal to D phi into R. Okay, ये हो गया इक्वेशन नंबर टू। एंड जो लीनियर चार्ज डेंसिटी है उसको हम लोग क्या लिखते हैं, D Q upon D L. तो आपको यहाँ से डी क्यू मिल जाएगा, डी क्यू मिल जाएगा lambda into D L, and D L आपने फाइंड कर रखा है पहले से, तो आप यहाँ से जो डी क्यू है इसको लिखेंगे lambda into D phi into R, है ना, तो आर लैम्डा डी फाई ये आपको मिल जाएगा डी क्यू, चार्ज मिल जाएगा। अब ये हमें फाइंड करने की ज़रूरत क्यों है, हमें क्यों रिक्वायर्ड है कि हम इसको फाइंड कर रहे हैं, तो मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर जो आपके पास नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है आर्क के सेंटर पे, वो कितना है, two D E cos phi है, तो two D E cos phi है, तो यहाँ से आप क्या लिखेंगे, टू इंटू डी ई का वैल्यू रख दीजिए आप, ठीक है, डी ई का वैल्यू रख दीजिए। यहाँ पर एक्चुअली में K Q by K D Q by R square होगा, है ना, टू तो यहाँ पर है, है ना, यहाँ पे टू नहीं होगा। सो यहाँ से आप देखिए आपको मिलेगा टू डी क्यू, है ना, टू ये वाला हो गया, तो two K D Q by R square into cos phi. Cos phi आप क्या लिखेंगे यहाँ से, तो यहाँ से आप कॉस फाई को एज इट इज रहने दीजिए। अब देखिए यहाँ पर डी क्यू भी वेरिएबल हो गया ना, क्योंकि आपने छोटे छोटे एलिमेंट्स में डिवाइड किया तो D Q D Q D Q D Q variable हो गया, तो ये K D Q upon R square और कॉस फाई है, तो अब यहाँ पे फाई भी वेरिएबल और डी क्यू भी वेरिएबल, तो यहाँ पे बहुत सारा वेरिएबल हो गया, तो आपको इसको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। आप इसको क्या करेंगे, आप लिखेंगे एक ही वेरिएबल में चेंज करना पड़ेगा, मतलब डी क्यू को या तो फाई में ले जाइए या फिर फाई को डी क्यू में ले आइए। तो हम लोगों ने यहाँ पर देखिए कर दिया है, डी क्यू को फाई में कन्वर्ट कर दिया है, आर कांस्टेंट है, लैम्डा कांस्टेंट है, तो आप लिखेंगे के और डी क्यू को लिखेंगे R lambda D phi cos phi, फिर यहाँ से आर स्क्वायर, तो एक आर से आर भी कैंसिल होगा, तो देखिए आपको क्या मिलेगा बच्चों यहाँ पर two K lambda cos phi D phi upon R, तो ये आपको यहाँ से मिल जाएगा डी ई नेट। तो यहाँ से हम लोगों को जो डी ई नेट है इसको इंटीग्रेट करना होगा, तो आप ज़ीरो से ई नेट लिखें और इधर में लिखें two K lambda upon R और ये cos phi D phi. Okay, अब देखिए अब यहाँ पर क्या है कि हम एंगल क्या लेंगे, है ना, तो एंगल तो यहाँ सेंटर पे कितना है, थीटा है ना, तो हमने क्या किया कि इधर का और इधर का लेकर के एलिमेंट और यहाँ पे टू डी निकाला। तो जैसे हम लोग रिंग में करते थे जीरो से क्यू बाई टू तक, उसी टाइप से हम अब कंप्लीट थीटा जीरो से थीटा, देखिए जीरो से हम क्या लिखेंगे थीटा बाई टू तक लिखेंगे, है ना, जीरो से थीटा बाई टू तक हम लोग यहाँ पर लिखेंगे, क्योंकि हमने तो यहाँ पे ट्वाइस कर लिया ना, तो ट्वाइस कर लिया इसका मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, जीरो से थीटा बाई टू तक ही करना पड़ेगा। अगर सिर्फ आप डी कॉस फाई को इंटीग्रेट करते तो आपको जीरो से थीटा तक करना पड़ता, बट यहाँ पे आपको ज़ीरो से थीटा बाई टू तक करना पड़ेगा। ओके, तो ज़ीरो से आप थीटा बाई टू तक लिखिए, तो देखिए आपको मिल जाएगा E net is equal to two K lambda upon R, और कॉस फाई को क्या लिखते हैं हम लोग, इंटीग्रेशन साइन फाई, लिमिट रखेंगे आप ज़ीरो से थीटा बाई टू तक, तो आप इसको पुट कीजिए, तो ई नेट जो आपको मिलेगा ये हो जाएगा two K lambda upon R, और इधर में हो जाएगा sine theta by two to sine zero. तो हमें क्या मिल जाएगा ई नेट, जो हमें ई नेट मिलेगा वो हो जाएगा बच्चों two K lambda upon R into sine theta by two. Okay, so ये फॉर्मूला हो जाएगा। बच्चों आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि इसमें आपको बहुत सारे डेरिवेशंस, आपको कॉन्सेप्ट, आपको न्यूमेरिकल्स सीखने को मिलेगा, है ना। आपको जो मतलब हो सकता है कि अदर जगह पे आपको नहीं मिले, बट फिर भी आपको यहाँ मिलेगा बहुत सारी चीज़ें। आप इसको डिराइव कीजिए, आप इसको देखिए कैसे कैसे कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, है ना। तो आप इसको जब खुद से डिराइव भी करेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखेंगे, तो इसलिए आप इसको सब्सक्राइब भी ज़रूर करें चैनल को। ओके, सो प्यारे बच्चों देखिए नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है, इसी पे बेस्ड है, circular arc पे ही। देखिए जैसे हमारे पास एक सेमी सर्कल है, तो सेमी सर्कल दे दिया गया, बोला गया ठीक है सेमी सर्कल का लीनियर चार्ज डेंसिटी लैम्डा है, तो आप बताइए कि इसके सेंटर पे कितना फील्ड होगा। तो सेमी सर्कल की वजह से इसके सेंटर पे फील्ड निकालना है, सेंटर तो यहाँ पर है, है ना, और रेडियस are है। तो आप क्या करेंगे, फॉर्मूला आप लिखेंगे E is equal to two K lambda upon R sine theta by two, है ना। फॉर्मूला तो आप वही लगाएंगे आर्क के लिए, क्योंकि ये भी तो सेमी सर्कल है बट आर्क तो है ना। तो कितना एंगल 180, तो आप यहाँ कहेंगे 180 है ना अपॉन टू, तो आपको कितना मिलेगा 90। देखिए मैंने लिखा है यहाँ पे two K lambda upon R sine one eighty by two that is sine ninety, और साइन नाइन्टी का वैल्यू कितना होता है बच्चों 1। सो आपको क्या रिजल्ट मिलेगा, E is equal to two K lambda upon R, two K lambda upon R, ये आपको यहाँ से रिजल्ट मिल जाएगा। ठीक है, अब इस रिजल्ट को आप याद कर सकते हैं डायरेक्टली सेमी circular arc के लिए। और देखिए इसका जो, जो रिजल्ट होगा, जो इनेट होगा वो कहाँ होगा, तो इसके डायमीटर से परपेंडिकुलर होगा डायरेक्टली, ऐसे है ना, इस टाइप इधर की तरफ होगा। ओके, डायमीटर से परपेंडिकुलर। ओके, अब मैंने आपको यहाँ पे क्वार्टर सर्कल दिया। बच्चों वीडियो को पॉज करके आप पूरा नोट कर लीजिएगा अच्छे से, कुछ प्रॉब्लम होने से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, ठीक है, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। ओके, चलिए अब देखिए यहाँ पर जो ये वाला पार्ट है इसमें बोला गया कि आपको एक क्वार्टर सर्कल दिया गया, तो एक क्वार्टर सर्कल है मतलब ये अपने सेंटर पे कितना एंगल बनाएगा 90 डिग्री। तो आपसे बोला गया कि ठीक है आप एक क्वार्टर सर्कल की वजह से, आपसे बोला जा रहा है कि आप एक क्वार्टर सर्कल की वजह से बताइए कि उस, उसके सेंटर पे कितना फील्ड होगा। तो सेंटर पे अपने को फील्ड निकालना है, ओके। तो सेंटर पे अगर यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है और इसका रेडियस are है और लीनियर चार्ज डेंसिटी लैम्डा है, तो आप यहाँ से क्या लिखेंगे, देखिए आप लिखेंगे two K lambda upon R sine, और सेंटर पे कितना एंगल 90 है तो 45 है ना, तो क्या बन जाएगा साइन 45। और साइन 45 जब यहाँ बनेगा तो साइन 45 का वैल्यू हम जानते हैं कितना होता है, one upon root two, okay. तो आप यहाँ लिखेंगे two K lambda upon R into one upon root two. फिर इसको सिंप्लीफाई करने के लिए मैंने रूट टू से मल्टीप्लाई डिवाइड किया। अगर आप इसको नहीं भी करेंगे तब भी ये आंसर करेक्ट है, बट मैं चाहता हूँ कि और इसको सिंप्लीफाई करना, तो मुझे क्या करना होगा, इस रूट टू को डिनोमिनेटर से हटा के न्यूमरेटर में करने के लिए मुझे रूट टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करना होगा। तो ये रूट टू और ये रूट टू मिलकर टू हो जाएगा, तो इस टू से कैंसिल हो जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा root two K lambda by R. तो root two K lambda by R, root two K lambda by R, तो ये आपको यहाँ से मिल जाएगा। ओके, देखिए अब इनेट तो हम लोग को मालूम हो गया। अब इनेट क्या होगा, इनेट तो हमेशा बाइसेक्ट करता है, ध्यान रखिएगा इनेट हमेशा बाइसेक्ट करता है एंगल को इस केस में, है ना, अगर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो, तो इनेट इस डायरेक्शन में हो जाएगा, है ना, और ये एंगल जो बाइसेक्ट करेगा तो कितना बनेगा 45 डिग्री, तो ये वाला एंगल हो जाएगा 45 डिग्री। तो अब अगर यहाँ चाहें आप तो एक्स और वाई एक्सिस में भी, है ना, मतलब एक्स एक्सिस में और वाई एक्सिस में भी आप इसका कंपोनेंट ब्रेक कर सकते हैं। तो कंपोनेंट ब्रेक करेंगे तो इधर क्या लिखेंगे आप, इनेट कॉस 45 डिग्री, तो कॉस 45 का मतलब हुआ वन बाई रूट टू, और इधर से हो जाएगा root two K lambda by R, तो रूट टू से रूट टू कैंसिल होगा तो क्या मिलेगा के लैम्डा बाई are. तो वाई में भी के लैम्डा बाई are और इधर भी होगा के लैम्डा बाई are, मतलब एक्स और वाई दोनों साइड में आपको मिलेगा के लैम्डा बाई are. तो क्वार्टर सर्कल की वजह से कितना मिलेगा ये भी हम लोग को यहाँ से क्लियर हो गया, मालूम हो गया। ओके, अब इसी टाइप से हम लोग एक क्वेश्चन और करेंगे जो अपने सेंटर पे कितना एंगल बनाएगा, 120 डिग्री का एंगल बनाएगा। तो अपने सेंटर पे बनाएगा 120 डिग्री का एंगल। तो आप देखिए यहाँ पर अगर हमारे पास एक आर्क है जो अपने सेंटर पे 120 डिग्री का एंगल फॉर्म करेगा तो हमें क्या करना है, जनरल जो फॉर्मूला है two K lambda upon R into sine 120 by two करना होगा। तो साइन 120 बाई टू का मतलब हो गया साइन 60 होना, है ना, साइन 60, और साइन 60 का वैल्यू हम सभी लोग जानते हैं कितना होता है, रूट थ्री बाई टू। तो ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो आपको क्या मिलेगा, root three K lambda by R. तो इसमें मतलब 120 डिग्री एंगल पे जब सेंटर बनाएगा तो आपको मिलेगा root three K lambda by R, ठीक है। ओके, तो बच्चों ये सब आप नोट कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। ओके, अब हम लोग field lines देखेंगे, है ना, ये Electric field lines देखेंगे हम लोग, और इसके बाद हम लोग, है ना, अगला जो वीडियो होगा उसमें हम लोग गॉस थ्योरम, फ्लक्स, ये सारी चीज़ें समझेंगे। एक सेपरेट वीडियो में हम लोग उसको फॉर्मूले के समझेंगे और उसका जो डेरिवेशंस हैं उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसको भी देखेंगे हम लोग अगले वीडियो में। अभी हम सिर्फ यहाँ समझेंगे Electric field lines. देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड को आप, जिसे इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है ना, उसको आप देख नहीं सकते हैं, आप उसको टच नहीं कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड को टच नहीं किया जा सकता ना, आप देख भी नहीं सकते उसको। तो इलेक्ट्रिक फील्ड को हम कैसे मतलब समझेंगे कि डायरेक्शन क्या है, है ना, क्या कैसे कैलकुलेट करना है। तो उसके लिए डायरेक्शन वगैरह समझने के लिए हम लोग एक इमेजनरी टर्म्स डिफाइन करते हैं, मतलब इमेजनरी लाइंस को डिफाइन करते हैं। तो इलेक्ट्रिक field lines जस्ट क्या है, एक इमेजनरी लाइंस है जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करती हैं, जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करती हैं, जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करती हैं। तो electric field lines which represents direction of electric field, है ना। तो इलेक्ट्रिक field lines सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए किया जाता है। एक्चुअल में मतलब एग्जिस्ट मतलब field lines करता है, बट हम देख नहीं सकते उस चीज़ को, फील नहीं कर सकते हैं, टच नहीं कर सकते हैं उसको हम लोग, ठीक है। अब field lines की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं। अब क्या प्रॉपर्टीज़ हैं देखिए, तो इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं field lines की कि field lines originates from positive charge, मतलब always originate from positive charge. Field lines हमेशा पॉजिटिव चार्ज से ही ओरिजिनेट होगा, मतलब पॉजिटिव से ऐसे आपको बाहर निकलता हुआ दिखेगा field lines, okay. And terminates, terminates on negative charge, मतलब अब ये टर्मिनेट मतलब कहाँ जाए खत्म होगा ये, तो नेगेटिव चार्ज पे, मतलब field lines पॉजिटिव से ओरिजिनेट होगा और नेगेटिव पे टर्मिनेट होगा, है ना, नेगेटिव पे टर्मिनेट होगा, ओके, इस टाइप से। मतलब पॉजिटिव से जो एरो है वो आउटवर्ड में होगा और नेगेटिव पे इनवर्ड होगा। Field lines never forms closed loop, field lines कभी भी क्लोज्ड लूप का फॉर्मेशन नहीं करती हैं। field lines, अ, क्लोज्ड लूप का फॉर्मेशन कभी कर ही नहीं सकता है। उसका रीज़न क्या है कि पॉजिटिव से निकलेगा चार्ज और यहाँ आके ख़त्म हो जाएगा, पॉजिटिव से निकला चार्ज यहाँ आके ख़त्म हो गया। और क्लोज लूप का मतलब क्या होता है, क्लोज लूप का मतलब होता है कि जहाँ से लाइन स्टार्ट हुआ अगर वहीं पे आ गया, जैसे देखिए यहाँ से स्टार्ट किया मैंने ए से और ये घूमते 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 वापस यहीं आके अगर रुक गया यहाँ पर, तो हम लोग क्या बोलेंगे कि ये क्लोज लूप का फॉर्मेशन हो गया। मतलब अगर इनिशियल और फाइनल पॉइंट एक ही हो गया तो आप उसको बोलेंगे क्लोज लूप। बट इस वाले केस में देखिए इनिशियल फाइनल एक नहीं है, यहाँ पॉजिटिव से स्टार्ट हुआ नेगेटिव पे टर्मिनेट हुआ, बट ये वापस ऐसे देखो ऐसे एरो कहीं पर भी नहीं है, मतलब ऐसे एरो कहीं पर भी नहीं है, सभी जगह एरो सिर्फ जाता हुआ दिख रहा है, ठीक है, सिर्फ जाता हुआ दिख रहा है, कहीं पर भी रिटर्न एरो नहीं है, मतलब नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ कहीं पर भी field lines नहीं आ रही है, तो इसलिए क्लोज्ड लूप का फॉर्मेशन कभी नहीं करेगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों, नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है फील्ड डेंसिटी। तो field density is more near charge, charge के नज़दीक में फील्ड डेंसिटी बहुत ज़्यादा होता है। क्यों होता है?
क्योंकि चार्ज के नज़दीक में देखिए कम वॉल्यूम में उतना ही field lines है जितना कि ज़्यादा वॉल्यूम में आपको दिख रहा है, है ना। यहाँ देखिए थ्री लाइंस इतने वॉल्यूम में है और यही थ्री लाइंस इतने बड़े वॉल्यूम में है। तो फील्ड डेंसिटी मतलब number of field lines per unit volume आप देखेंगे तो चार्ज के पास ज़्यादा है, यहाँ पर कम है। और जहाँ पर फील्ड डेंसिटी ज़्यादा होगा वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होगा, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड का स्ट्रेंथ यहाँ ज़्यादा होगा कंपैरिजन टू दिस पॉइंट, है ना। इस पॉइंट के रिस्पेक्ट में यहाँ पर field lines का स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा, ठीक है, यहाँ पर field lines का स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा, ठीक है। तो field density directly proportional to electric field intensity, okay. अब देखिए नंबर जो फोर है पॉइंट, वो field lines gives idea about charge. जो field lines होती हैं ये चार्ज के बारे में आइडिया देता है कि मतलब चार्ज पॉजिटिव होगा कि चार्ज नेगेटिव होगा, चार्ज का स्ट्रेंथ क्या हो सकता है, मतलब दूसरे चार्ज के रिस्पेक्ट में उसका स्ट्रेंथ क्या हो सकता है, ये भी हमें बताएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप देखिए ऐसे है ना, तो ये आपको बोला गया Q1 और ये चार्ज को बोला गया Q2, तो Q1 और Q2 बोल दिया गया, बट आपको ये नहीं बताया गया यहाँ पर कि Q1 positive है कि Q2 positive है। आपको क्या करना है, field lines का एरो देख करके आपको बताना है कि कौन नेगेटिव है कौन पॉजिटिव है। अब देखिए यहाँ पे सारे field lines इस चार्ज पे आके रुक जा रहे हैं, टर्मिनेट हो जा रहे हैं ऐसे। तो जब field lines इनवर्ड होता है, किसी चार्ज की तरफ होता है, तो हम लोग उस चार्ज को क्या मानते हैं कि वो चार्ज नेगेटिव चार्ज है, ठीक है। अगर कहीं से कहीं किसी चार्ज से अगर field lines बाहर निकल रही है तो हम लोग क्या एज्यूम करते हैं कि वो field lines तो बाहर निकलते हम क्या एज्यूम करते हैं कि वो जो चार्ज जहाँ से field lines बाहर निकल रही है वो पॉजिटिव है, ओके। तो इसका मतलब यहाँ पर हम लोग बोलेंगे Q1 positive and Q2 negative, तो Q1 positive and Q2 negative, ठीक है। दूसरा पॉइंट देखिए कि चार्ज जो है वो directly proportional to, charge directly proportional to number of field lines है। चार्ज जो है ना directly proportional to number of field lines होती हैं। तो charge directly proportional to number of field lines, that is Q one upon Q two. तो देखिए क्यू वन यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो क्यू वन के पास सेवन field lines है, तो रेशियो निकालेंगे आप magnitude of Q one upon Q two, तो आपको यहाँ पर लिखना होगा सेवन, और इसके पास एक दो तीन चार, चार है, तो सेवन अपॉन फोर लिखना पड़ेगा, तो सेवन अपॉन फोर यहाँ पर आपका हो जाएगा, ठीक है, सेवन अपॉन फोर ये हो जाएगा, ठीक है। तो सेवन अपॉन फोर इसका रेशियो मिल जाएगा। तो यहाँ से एक आपको आइडिया मिल रहा है, रफ आइडिया मिल रहा है कि क्यू वन का स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा किससे, क्यू टू से, मतलब जो चार्ज क्यू वन है उसका मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा किससे, क्यू टू से, ओके।
उसके बाद है field lines never intersect each other, है ना। ये, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से समझ लीजिए। कुछ डाउट होने से आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, बोल, बोल सकते हैं। इसके बाद है field lines never intersect each other, मतलब जो Electric field lines होती हैं ना वो कभी भी एक दूसरे को काटेंगे नहीं, मतलब, मतलब एक दूसरे को टच करते हुए नहीं जा सकते हैं, काट नहीं सकती हैं। क्यों नहीं काट सकते हैं? क्योंकि किसी भी एक पॉइंट का, जैसे आप पढ़े होंगे सर्कल में कि किसी सर्कल किसी भी पॉइंट पे, मतलब एक पॉइंट पे एक ही टेंजेंट ड्रॉ हो सकता है, मतलब एक पॉइंट पे एक ही टेंजेंट ड्रॉ हो सकता है, मतलब किसी भी कर्व के एक पॉइंट पे एक ही टेंजेंट ड्रॉ हो सकता है। और जो टेंजेंट होता है ना वो टेंजेंट हमेशा डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर इन केस मान लीजिए एक ये फील्ड लाइन और ये फील्ड लाइन अगर ऐसे कट कर देता है, अगर एक दूसरे को क्रॉस कर देते हैं, तो यहाँ पर एक पॉइंट बन गया, तो इस पॉइंट पे तो एक ही टेंजेंट आप ड्रॉ कर सकते हैं ना। तो मान लीजिए अगर इस पॉइंट पर आप ऐसे टेंजेंट ड्रॉ कर देते हैं तो फिर तो एक ही फील्ड लाइन को रिप्रेजेंट किया, तो फिर इसका डायरेक्शन कैसे मालूम चलेगा, क्योंकि एक पॉइंट का दो टेंजेंट पॉसिबल नहीं है, एक पॉइंट का एक ही टेंजेंट पॉसिबल है। इसका मतलब field lines एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर सकते, अगर कर रही हैं तो गलत है, ठीक है। Electric field lines never exist inside a conductor. बच्चों field lines कभी भी कंडक्टर के अंदर एग्जिस्ट नहीं करता है। मतलब ये हुआ कि अगर आपको कोई इंस्ट्रूमेंट को Electric field लाइन से सेव करना है, मतलब उससे, उससे बचाना है, चाहते हैं कि आपके पास एक ऐसा डिवाइस है जो सेफ रहे और वो Electric field lines की वजह से, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से डैमेज नहीं हो, तो आपको क्या करना चाहिए, उसको, उसको एक ऐसे बॉक्स में रखना चाहिए जो बॉक्स कंप्लीटली कंडक्टिंग मटेरियल से बना हो, जैसे कि कॉपर से बना हो, आयरन से बना हो, मतलब कंडक्टिंग मटेरियल होना चाहिए, ठीक है। तो अगर कंडक्टिंग मटेरियल होगा तो उससे क्या होगा कि उस कंडक्टर के अंदर कोई फील्ड लाइंस एंटर ही नहीं करेगा, तो जो भी आप डिवाइस उसके अंदर रखेंगे, इंस्ट्रूमेंट रखेंगे, वो डैमेज नहीं होगा, ठीक है। अब ये क्यों ऐसा होता है कि फील्ड लाइन एंटर नहीं करता है, फील्ड जीरो होता है इसके अंदर, ये मैं आपको, अ, बाद में समझाऊंगा जब हम लोग पोटेंशियल एनर्जी वगैरह पढ़ेंगे सब कुछ, तब वहाँ पे दोबारा समझेंगे इस चीज़ को हम लोग, या फिर लास्ट में जब हम पढ़ेंगे, ठीक है, कंडक्टर जब पढ़ाऊंगा आपको तब मैं आपको इस, इसको एक्सप्लेन करूंगा कि ऐसा क्यों होता है, ठीक है। एनर्जी वगैरह पढ़ लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। अभी के लिए आप फिलहाल आप याद कर लें इस चीज़ को कि field lines जैसे यहाँ से एंटर करेगा, जैसे यहाँ जाएगा तो ये फील्ड लाइन यहाँ बाहर निकल, निकलेगा, बट अंदर में फील्ड नहीं होगा। तो अगर अंदर में field lines ही नहीं होंगी तो फील्ड भी नहीं होगा, क्योंकि field lines क्या होते हैं, field lines फील्ड को रिप्रेजेंट करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड को। तो अगर अंदर में field lines ही नहीं है तो अंदर में फील्ड भी कैसे हो सकता है, नहीं हो सकता है। ओके क्लियर, ये चीज़ हो गया। अब देखिए जो भी Electric field lines होती हैं बच्चों, वो कंडक्टर के सरफेस पे परपेंडिकुलरली एंटर करता है। कंडक्टर के सरफेस पे ना परपेंडिकुलरली एंटर करता है, कंडक्टर के सरफेस पे परपेंडिकुलरली एंटर करता है ऐसे, ठीक है, ऑलवेज।
तो ये भी एक पॉइंट है, आप इसको नोट कर लीजिएगा कि electric field lines strikes surface of conducting body perpendicularly, हमेशा परपेंडिकुलरली ही एंटर करता है, ऑलवेज ऑलवेज परपेंडिकुलरली एंटर करता है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर एक छोटा सा एक क्वेश्चन करवाता हूँ, या फिर मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पे एक छोटा सा डायग्राम लेकर के। जैसे ये देखिए, अगर मान लीजिए मेरे पास एक चार्ज है Q1 जो कि पॉजिटिव है, ठीक है, मैंने क्लियर बोल दिया पॉजिटिव है। दूसरा चार्ज है Q2 जो कि पॉजिटिव है। अब यहाँ पर क्या हुआ, दोनों चार्ज तो पॉजिटिव है, तो इसका डायग्राम कैसे बनेगा field lines का। देखिए इसका जो डायग्राम बनेगा field lines का वो कुछ इस टाइप का होगा, मतलब field lines यहाँ से ऐसे निकलेंगे इधर जाएंगे, field lines निकलेंगे इधर जाएंगे, field lines यहाँ से निकलेगा इधर जाएगा, field lines निकलेगा इधर जाएगा। मतलब कोई भी field lines ऐसे नहीं जा सकता इसके ऊपर। क्यों नहीं जा सकता? क्योंकि ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है। इसका भी field lines निकल के इधर चला जाएगा, ठीक है, निकल के इधर आ जाएगा, कट तो करेगा नहीं, ठीक है, निकल के इधर आ जाएगा, इधर चला जाएगा, ऐसे चला जाएगा, बट कट नहीं करेगा एक दूसरे को, ठीक है, कट नहीं करेगा, एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेंगे। और ये इसका फील्ड लाइन ना इधर आएगा ना इसका फील्ड लाइन इधर जाएगा, जा ही नहीं सकता है, क्योंकि ये पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ठीक है। बाकी आप चार्जेस का स्ट्रेंथ आप इस नंबर ऑफ फील्ड लाइन से कैलकुलेट कर सकते हैं कि चार्ज किसका रेशियो कितना आएगा, ठीक है। तो ये डायग्राम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा, ओके, ठीक है बच्चों। अब आपको अगर चैनल अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए।